हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना 2024 के बारे में, ठीक है। राजस्थान के ऐसे बहुत से छात्र छात्राएं हैं जो उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने के कारण उच्च शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाते। ऐसे छात्र छात्राओं को राजस्थान सरकार के द्वारा छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। उसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। कैंडिडेट्स नीचे दिए हुए लिंक के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 31 जनवरी 2024 है। तो देख लीजिए, इस योजना का नाम है राजस्थान मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना 2024, ठीक है। इस योजना का उद्देश्य अल्प आय वर्ग के प्रतिभावान छात्रों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने हेतु आर्थिक सहायता प्रदान करना है। इस योजना के तहत प्रदान की जाने वाली छात्रवृत्ति की राशि का उपयोग छात्र छात्राएँ अपनी उच्च शिक्षा के खर्चों को पूरा करने के लिए कर सकते हैं। इसमें शुल्क, किताबें, स्टेशनरी और अन्य आवश्यक खर्च शामिल है। यह छात्र छात्राओं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने में प्रोत्साहित करेगा, खासकर उन परिवार के लिए जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं। तो आर्थिक रूप से कमज़ोर परिवारों के लिए एक योजना है छात्रवृत्ति की, जो 2024 में फॉर्म भरे जा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, इससे लाभ क्या क्या है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की उच्च माध्यमिक परीक्षा में वरीयता सूची में अल्प आय वाले परिवार के पात्र छात्र या छात्राओं को पाँच सौ रुपये प्रति माह दिया जाएगा, मतलब हर महीने के पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। यह लाभ छात्रों को उच्च शिक्षण संस्थानों में अध्ययनरत रहने पर अधिकतम पाँच साल तक दिया जाएगा, ठीक है। तो पाँच साल तक दिया जा सकता है अधिकतम। यदि छात्र पाँच साल से पहले ही अध्ययन छोड़ देता है तो यह लाभ जब तक अध्ययन करता है तब तक ही देय होगा, ठीक है। और वहीं पर दिव्यांग छात्र छात्रा है तो उनको हर महीने एक हज़ार रुपये दिया जाएगा और अधिकतम दस माह तक, मतलब एक साल में दस महीने तक ही दिया जाएगा, ठीक है। तो इस हिसाब दस हज़ार और उनको पाँच हज़ार रुपये दिया जाएगा। इसके लिए आवेदक को चालीस परसेंट उससे अधिक विकलांगता का प्रमाण पत्र लगाना होगा। यदि विकलांग है तो प्रमाण पत्र जरूरी है, ठीक है। इसके लिए देखिए एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। राजस्थान मुख्यमंत्री उच्च शिक्षा छात्रवृत्ति योजना 2024 के लिए जो आवेदन करना चाहते हैं वे सभी उम्मीदवार आवेदन हेतु पात्रता की जानकारी लेना चाहते हैं, उन सभी को बता दें कि इस योजना में आवेदन करने के लिए ये पात्रता होगी। देखो, आवेदक राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए, ठीक है। आवेदक ने राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर से बारहवीं की परीक्षा इस वर्ष न्यूनतम साठ परसेंट अंकों से उत्तीर्ण की हो, कम से कम साठ परसेंट होनी चाहिए बारहवीं में। आवेदक राजस्थान के किसी राजकीय या मान्यता प्राप्त गैर राजकीय महाविद्यालय में पढ़ाई करता हुआ होना चाहिए, मतलब पढ़ाई करना चाहिए, ठीक है। आवेदक का किसी राष्ट्रीय बैंक में खाता होना चाहिए, बैंक में खाता सभी का होता है। आवेदक के माता पिता की वार्षिक आय ढाई लाख या उससे कम होनी चाहिए, ढाई लाख से कम, जो कि बहुत अधिक परिवारों की है, ठीक है। गरीब परिवारों में ढाई लाख बहुत होती है, ठीक है ना।
तो आवेदक का आधार कार्ड और जन आधार कार्ड बना हुआ होना चाहिए। आपका आधार कार्ड सभी के बने हुए हैं, जन आधार भी है, ठीक है। आवेदक के पास खुद का मोबाइल मोबाइल नंबर है और उसमें एक्टिवेट सिम होनी चाहिए तथा तो उसके पास खुद का ईमेल एड्रेस, ईमेल आईडी सभी की होती है, ठीक है ना। आवेदक का नाम जन आधार कार्ड में उसके नाम के समान होना चाहिए, मतलब नाम जन आधार में भी उसका नाम है जो सेम होना चाहिए, मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, नहीं तो सुधरवा लीजिए, ठीक है ना। उसके बाद देखिए डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए। जन्म प्रमाण पत्र चाहिएगा, ठीक है, दसवीं बारहवीं की अंक पत्र, मार्कशीट, माता पिता का आय प्रमाण पत्र, बैंक खाते के पासबुक, जन आधार कार्ड, ऑब्लिक आधार कार्ड, कोई भी हो सकता है, ठीक है। फोटो चाहिएगा, और जैसे आप B A, B com, B S C जो भी कर रहे हैं उसमें प्रथम साल की फीस की रसीद लगानी होगी, मोबाइल नंबर और जन आधार कार्ड, ठीक है। अप्लाई कैसे करना है, देखिए आवेदन प्रक्रिया ऑनलाइन है। आवेदक वेबसाइट पर जाकर एसएसओ के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 31 जनवरी 2024 है। जो आवेदन करना चाहते हैं नीचे दिए हुए प्रोसेस को फॉलो करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए सभी को बता दिया जाए कि नीचे दिए हुए प्रोसेस को फॉलो करें। सबसे पहले उम्मीदवार को सबसे पहले जो है ना S S O dot Rajasthan dot government dot in के आधिकारिक वेबसाइट पर जाना है। आधिकारिक वेबसाइट पर जाने के बाद आवेदक को S S O I D, password तथा यूजर नेम से लॉगिन करना है। एस एस ओ पोर्टल का होम पेज खुलने के बाद डिपार्टमेंट नाम के सेक्शन पर क्लिक करें। जैसे ही आप ओपन करोगे आपके सामने राजस्थान के आधिकारिक website H T E dot Rajasthan dot government dot in पर ऑनलाइन आवेदन के लिए पूछेगा। उसके बाद क्लिक करें तथा कक्षा दसवीं बारहवीं के प्रतिशत तथा विश्वविद्यालय प्रवेश मार्कशीट, जन्म दिनांक आदि जानकारियाँ पूछी जाएंगी, जिसे संपूर्ण रूप से ध्यान से भरें तथा सम-, सबमिट बटन पर क्लिक करें। यह प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद आपका आवेदन पत्र सफलतापूर्वक जमा हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका आवेदन भरा जाएगा। ऐसी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।